हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Shaheen Syed, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे chicken maharani, बहुत ही tasty restaurant style amazing chicken की डिश है। आप इसको ज़्यादा क्वांटिटीज़ में भी बना सकते हैं जब मेहमान आते हैं, बिकॉज़ इसकी रेसिपी इतनी सिंपल है ना, बेसिक मसालों के साथ बहुत ही टेस्टी डिश बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए बनाते हैं chicken maharani. मैंने लिया है यहाँ पर एक किलो चिकन। इसमें हम ऐड कर देंगे एक टीस्पून काली मिर्च, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक छोटा चम्मच ज़ीरा पाउडर, एक टेबलस्पून भरकर धनिया पाउडर, नमक ऐड कर देंगे एक छोटा चम्मच। दही मैंने यहाँ पे लिया था 200 ग्राम, गाढ़ा दही इस्तेमाल करिए लगभग 200 ग्राम के आसपास, तो इससे ग्रेवी अच्छी फॉर्म होगी, क्योंकि इस रेसिपी में टमाटर का इस्तेमाल हमने नहीं किया था। और ये मैंने ऐड किया था एक चम्मच भरकर kasoori methi। आप चाहें तो थोड़ा सा भून कर क्रश करके भी ऐड कर सकते हैं। ये मैंने ऐड किया है नींबू का रस, एक मीडियम साइज़ का नींबू, उसको अच्छे से रब कर ले ताकि वो थोड़ा सा जूसी हो जाए और फिर आपने निचोड़ कर ऐड कर लेना है। इसको मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसमें मैं अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करना भूल गई थी, तो इसमें कम से कम दो टेबलस्पून भर करना मैंने अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड कर लिया है। इसको तकरीबन अगर आप एक घंटा मैरिनेट कर लेंगे ना, तो चिकन अंदर से बहुत अच्छे से मैरिनेट हो जाएगा। तो बस यहाँ पे सारी चीज़ों को अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है और एक घंटा मैंने इसको ढक कर ना नीचे काउंटर पर ही छोड़ दिया था, फ्रिज में नहीं रखना है आपने। एक घंटे के बाद मैंने यहाँ पर ग्राइंडिंग जार लिया है। चार मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे, चार से पाँच, उसको पील कर ले और उसको छोटे टुकड़ों में कट कर ले। साथ में सात से आठ हरी मिर्चें, जितना आप तेज़ खाते हैं ना उस हिसाब से ऐड कर ले और इसको हमने फ्राइन ग्राइंड कर लेना है। प्याज बहुत ज़्यादा पानी रिलीज़ कर लेता है, इसलिए पानी ऐड नहीं किया था मैंने। और ये देखिए स्मूथ पेस्ट बन के तैयार है। ऑयल ऐड कर लेंगे पैन के अंदर, तकरीबन पाव कप के आसपास। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए तो जो भी खड़े मसाले जैसे कि लौंग, दालचीनी, काली मिर्च, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, बादाम फूल, bay leaves, ये सब ऐड कर लें। स्पाइसेस का फ्लेवर उतर जाए अच्छे से तो फिर मैरिनेट किया हुआ चिकन ऐड करके अच्छे से आपने उसको मिक्स कर लेना है। दही बहुत ज़्यादा पानी रिलीज़ कर लेगा, दही की क्वांटिटी भी यहाँ पे ज़्यादा है, लगभग 200 से 250 ग्राम पाव किलो के आसपास मैंने दही ऐड करा है। तो फ्लेम आपने हाई रखना है, अगर आप लो फ्लेम पे कुक करेंगे तो चिकन बहुत ज़्यादा टेंडर हो जाएगा। यहाँ पे जैसे ही इसमें बहुत तेज़ी से उबाला आ जाता है ना, तो थोड़ा सा मीडियम कर ले फ्लेम और इसको तब तक कुक कर ले जब तक ऑयल सेपरेट नहीं दिखाई देने लगता है। यहाँ पे चिकन की बोटियाँ थोड़ी श्रिंक हो गई हैं और ऑयल रिलीज़ हो गया है तकरीबन 10 से 12 मिनट बाद। फिर मैंने यहाँ पर प्याज और हरी मिर्च का पेस्ट ऐड किया है। प्याज हरी मिर्च यहाँ पे बिल्कुल कच्चा है, प्याज की कच्ची स्मेल ना रह जाए इसलिए इसको भी हमने अच्छे से भून लेना है। पानी ऐड बिल्कुल नहीं करेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करके ना लो टू मीडियम फ्लेम पे छोड़ दें कुछ देर के लिए, जब तक ऑयल पूरी तरह से रिलीज़ नहीं हो जाता है और मसाला ड्राई सा नहीं दिखता है। तो यहाँ पे मैंने इसको तकरीबन 10 मिनट और कुक किया था और ये देखिए पूरा ड्राई हो गया है, ये ऑयल सरफेस आउट हो गया है, बाहर ऑयल निकल आया है इसमें से। एक बार इसको अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है।
तो यहाँ पे ये अच्छे से भुन गया है। अगर ये कच्चा रह जाता है तो प्याज की एक कच्ची स्मेल आएगी जो कि फिर अच्छा नहीं लगता है खाने में। ऑयल भी ऊपर सरफेस आउट दिखाई देने लगा है। मसाला चिकन को लिपटने को आ गया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे काजू। कम से कम मैंने यहाँ पे एक मुट्ठी काजू लिया था, तकरीबन आधा कप से थोड़ा सा कम लिया था मैंने। और उसको ना फिर मैंने थोड़ा सा दूध ऐड करके ग्राइंड कर लिया है। स्मूथ पेस्ट हो जाए तो वो ऐड कर ले, अच्छे से मिक्स कर ले इसको, फ्लेम हाई कर ले ताकि तेज़ी से उबाल आ जाए। अब यहाँ पे ऑयल सेपरेट हो गया है। हाई फ्लेम पे ही मैंने चलाया था तीन से चार मिनट। तो इसमें ढेर सारा मैंने कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर लिया है। इससे थोड़ा सा टेस्ट चेंज हो जाता है डिश का और कलर भी बहुत अच्छा आता है। तो बस इसको मिक्स कर लें। ऑयल ऊपर दिखने लगा है तो हम इसमें अब ऐड कर देंगे पानी। जितना आपको ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आपने ऐड करना है। चिकन ऑलमोस्ट कुक होने को ही आया है। मैंने 20 से 25 मिनट यहाँ पर इसकी कुकिंग कर ली है ऑलरेडी। तो मैं यहाँ पे पाँच से सात मिनट और इसको हाई फ्लेम पे छोड़ दूँगी और मीडियम फ्लेम पे ना इसको पाँच मिनट कुक कर लूँगी और ऑयल सरफेस आउट हो गया है। तो ये देखिए chicken maharani बन के तैयार हो गया है। इसको रोटी, चपाती, तंदूरी रोटी, नान के साथ सर्व करिए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। रेसिपी बहुत सिंपल है, आप चाहें तो ऊपर क्रीम भी ऐड कर सकते हैं। मैंने क्रीम का इस्तेमाल नहीं किया था ये डिश में, ये खाने में ऐसे ही बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। आप इसको बड़े बैचेस में भी बना सकते हैं। इसमें कोई बहुत ज़्यादा प्याज का बिरिस्ता बनाना या बहुत ज़्यादा मसाले बना के रखना ऐसा कुछ भी नहीं है। आसान है, खाने में भी टेस्टी है। ज़रूर ट्राई करिए। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। आज के लिए इजाज़त चाहती हूँ। Thank you so much for watching the video. Take good care. Bye bye.